तेजस्वी यादव जब खगड़िया से बेगूसराय के लिए निकल रहे थे तो अचानक रास्ते में Tejashwi Yadav का काफिला एक रेस्टोरेंट के सामने जाकर रुकता है और उस गाड़ी में बैठे नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav जब उतरकर उस रेस्टोरेंट के सामने जाते हैं तो फिर कार्यकर्ताओं का जोश हाई हो जाता है। दरअसल तेजस्वी प्रसाद यादव कार्यकर्ता संवाद यात्रा पर निकले हैं और तीसरे चरण के यात्रा पर बीते दिन Tejashwi Yadav खगड़िया से जब देर शाम बेगूसराय के लिए निकल रहे थे और अचानक एक रेस्टोरेंट है लाडला रसोई, वहां पर Tejashwi Yadav का काफिला रुकता है। चाय नाश्ता करने के लिए Tejashwi Yadav उतरते हैं तो आसपास के लोगों की भी भीड़ वहां पर लग जाती है। Tejashwi Yadav के साथ में उनके मित्र, उनके दोस्त और राज्यसभा सांसद मौजूद हैं, संजय यादव भी, और आसपास के जो लोग थे, Tejashwi Yadav के पार्टी के जो कार्यकर्ता थे, सभी लोग वहां पर पहुंच जाते हैं। तमाम लोगों की भीड़ लग जाती है। रेस्टोरेंट वाले भी दौड़े दौड़े पहुंचते हैं क्योंकि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav उनके यहाँ पहुंचे थे। देखिए, टेबल पर फिर पानी का बोतल आता है और नाश्ता चाय आता है। Tejashwi Yadav को देखने के लिए जो आसपास की लोग की भीड़ थी वह भी जुट जाती है, क्योंकि Tejashwi Yadav अब जिस तरीके से यात्रा कर रहे हैं, उनके पिता लालू प्रसाद यादव भी गरीबों के नेता और गरीबों के मसीहा कहे जाते हैं। अब Tejashwi Yadav को भी उसी टाइटल से नवाजा जा रहा है। Tejashwi Yadav जिस तरीके से आम गरीब लोगों के बीच में जा रहे हैं और उनके हकीकत को जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर धरातल पर गांव के लोगों की मूल समस्या क्या है, तो Tejashwi Yadav का तो नाम होगा ही। लेकिन यह सुंदर पल जब एक राजनेता बड़े कद का जब किसी रेस्टोरेंट के पास जाता है तो सोचिए कि आसपास के जो लोग हैं वह भी देखते चौंक गए कि भाई Tejashwi Yadav यहाँ पहुंचे हैं। और तेजस्वी का जैसे ही काफिला रुका, पूरा वहां पर माहौल बन गया। दरअसल तेजस्वी प्रसाद यादव आज बिहार के बेगूसराय में पहुंचेंगे और बेगूसराय के धरती से Tejashwi Yadav आज कार्यकर्ता संवाद यात्रा।
यात्रा करेंगे। लेकिन यह दृश्य जिसकी चर्चा अब खूब हो रही है, Tejashwi Yadav अचानक यात्रा के दौरान जब लाडला रसोई रेस्टोरेंट के पास पहुंचे तो माहौल तो भैया देखने वाला था। आसपास के लोगों की भी खूब भीड़ थी। देखिए, Tejashwi Yadav ऐसे ही अब गरीबों के नेता नहीं कहे जा रहे हैं, बल्कि ग्राउंड जीरो पर Tejashwi Yadav जा रहे हैं, एक एक कार्यकर्ता से मुलाकात कर रहे हैं, चाहे बूथ लेवल का हो, पंचायत लेवल का हो, जिला लेवल का हो, सबसे Tejashwi Yadav टेबल टॉक कर रहे हैं, आमने सामने बात कर रहे हैं और यह भी पूछ रहे हैं कि आपके इलाके में क्या समस्या है, वहां के लोगों की मूल जरूरतें क्या है, उस पर Tejashwi Yadav बात कर रहे हैं। हालांकि Tejashwi Yadav इस यात्रा से 2025 के चुनाव में किला तो जरूर फतेह करेंगे। जिस तरीके से अपने नेता को मजबूत कर रहे हैं, अपने एक एक कार्यकर्ता को मजबूत कर रहे हैं, और कहा जाता है कि जब कार्यकर्ता बोलता है तो फिर नेता जो होते हैं वह चुनाव जीत जाते हैं। लेकिन Tejashwi Yadav अब बिहार के एक एक जिला में जा रहे हैं। 22 तारीख तक Tejashwi Yadav का यह यात्रा है, यानी कि तीसरे चरण का, चार पांच तारीख से इसकी शुरुआत हुई। लेकिन अब हम बात करेंगे Tejashwi Yadav के जमीनी हकीकत की। Tejashwi Yadav लोगों के बीच में जा रहे हैं, लोगों से मुलाकात कर रहे हैं और रास्ते में ऐसी तस्वीरें जब सामने आ रही है, जब किसी रेस्टोरेंट के सामने, किसी के घर के सामने जब Tejashwi Yadav रुक कर वहां पर माहौल बना दे रहे हैं। बहरहाल, आप क्या सोचते हैं इस खबर को लेकर? कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।